आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर AMU में आप किसी भी कोर्स में एप्लीकेशन form फिल करना चाहते हैं, चाहे वो इलेवन का हो, B A, B S C, B com, whatever course doesn't matter, आप किसी भी कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो, प्रोसीजर सभी का एक है। फ़र्क बस ये होगा कि जब आप कोर्स सेलेक्ट कर रहे होगे तो वहाँ पे या तो इलेवन सेलेक्ट करिए या फिर आप B A, B S C, B com जो भी कोर्स पर अप्लाई करना चाहते हैं वो कोर्स सेलेक्ट कर लीजिए। तो form कैसे फिल कर रहे हैं हम उसके बारे में ही बेसिकली बात करेंगे। AMU का application form 2023 का आ चुका है, आपको पता ही है। इसके लिए आपको गूगल पे जाना है, सर्च कर लेना है AMU exam controller. जैसे जब सर्च करेंगे इस तरीके का आइकन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। देखिए सबसे पहले बहुत सारे स्टूडेंट क्वेरी है कि हमें form का कहाँ से पता चलेगा। अभी अब वेबसाइट अपडेट पे चल रहा है, लेकिन इसी अपडेट में आप टॉप पे देखेंगे guide to admission application form for to various course academic session 23-24 already मतलब आर अवेलेबल. तो आपको इस पर सिंपली क्लिक कर लेना है, या फिर आपको मोबाइल में ही राइट हैंड पे थ्री डॉट होगा। अब देखिए इस तरीके से आइकन दिख रहा है, कोर्स ऑफर थ्रू CUET को लेकर AMU ने अपडेट कर दिया है। application form को लेकर देखिए form रहा, ये गाइड रहा, यहाँ से गाइड में आपको पता चल पाएगा कि आपका लास्ट डेट कब तक है। बिना टाइम वेस्ट किए हम आपके application form पे चले जाते हैं। यानी ये वही लिंक है जिसके थ्रू आप eleven, diploma, B A, B S C, B com, B tech जितने भी कोर्स है सभी कोर्स के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। इस तरीके से अभी वेबसाइट ओपन हो रहा है, कुछ देर पहले ही यानी ऑलमोस्ट वन, वन आवर पहले ही अपडेट किया गया। मैं यहाँ पे यही कहना चाहूँगा, मान लीजिए लास्ट ईयर आप यूज़ किए हैं तो हर चीज़ थोड़ा फ्रेश, अलग ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सब कुछ नया यूज़ करिए, ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। जैसे ही जब इस तरीके का आइकन आएगा, अभी देखा जाए तो आपके form जो होंगे वो टोटल छः स्टेप में फिल होंगे, और जिसमें आपका ज़रूरत क्या क्या होगा, scan coloured photos, thumb impression और ये अब डायरेक्ट यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दो ऑप्शन है, साइन इन और साइन अप। आपको साइन अप वाले बटन पे, यानी जो भी नए स्टूडेंट है वो साइन अप वाले बटन पे चले जाएंगे। जाते ही यहाँ पे सबसे पहले आपका नाम, उसके बाद आपका मिडिल नेम और आपका लास्ट नेम। अगर आपका नाम मान लीजिए एम डी इरफान है तो आप एम डी यहाँ पे लिख दीजिए और इरफान यहाँ पे लिख दीजिए, मिडिल नेम को छोड़ दीजिएगा। लेकिन अगर आपका एम डी इरफान आलम है तो उस केस में एम डी यहाँ डाल दीजिएगा, इरफान यहाँ लिखिएगा और आलम लास्ट में लिखिएगा, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिख देंगे। एंड उसके बाद अगर आपका आधार कार्ड है तो जैसे यहाँ पे देखिए आधार कार्ड है तो आधार नंबर डाल दीजिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है। इसके अलावा आपका मोबाइल नंबर, उसके बाद अगेन आपका ईमेल आईडी, अगेन उसी ईमेल आईडी को डालना होगा, उसके बाद पासवर्ड, अगेन उसी पासवर्ड को फिर से डालेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे I am not robot पे क्लिक करना है, उसके बाद रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ कैसे चूज़ करना है, आपको इस वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। मैं कुछ कुछ खुद से बता दे रहा हूँ ताकि आप खुद भी वो हो जाए। डेट ऑफ बर्थ हमने देखिए यहाँ पे है, जैसे अब ईयर है तो आपको ईयर वाले सेक्शन पे चले जाना है, तो हम यहाँ पे ट्वेंटी थ्री वाले पे चले जाते हैं, यहाँ से आप ईयर सेलेक्ट कर पाएंगे। और उसके बाद यहाँ से आप अपना मंथ सेलेक्ट कर लीजिएगा, आगे बढ़ा करके यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ से हम उसी हिसाब से सेलेक्ट कर लेते हैं, सेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको आधार नंबर नहीं है, मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालना है, वो डाल दे रहे हैं। आप देख सकते हैं मैंने ये सारा डिटेल पहले स्टेप में डाल दिया। देखिए मैंने ये नाम लिखा है, उसके बाद मैंने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया, आधार नंबर को वैकेंट छोड़ दिया है, बाकी ये मैंने मोबाइल नंबर डाला है, अगेन ईमेल आईडी को दो बार रिपीट किया है। उसके बाद ये पासवर्ड मैंने मेंशन अपने हिसाब से at the rate one two three कुछ भी डाल दीजिएगा या और भी आपके जो लगे। उसके बाद आपको रजिस्टर वाले बटन पर क्लिक करना है। देखिए मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर अभी कुछ इशूज़ क्या बता रहा है, एक सेकेंड, फिर से वो थोड़ा इशू, मतलब आप घबराएंगे नहीं, आपको हर स्टेप थोड़ा आराम से करना है। देखिए मैंने जो है यहाँ पे एमडी की जगह पे मोहम्मद मेंशन किया तो हमारा यहाँ पे, अच्छा एक सेकंड, ये कह रहे हैं इस वजह से मेरा इशू आ रहा है क्योंकि ऑलरेडी ये नाम टेकन हो चुका है तो नाम मुझे चेंज करना पड़ेगा यहाँ पे।
सॉरी नाम नहीं बल्कि ईमेल आईडी, इसलिए मैंने पहले कहा था कि ईमेल आईडी आप दूसरा चूज़ करिएगा। ईमेल टाइप करेंगे और रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस दिख जाएगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको होम वाले बटन पे चले जाएंगे। होम वाले बटन पे जैसे जब जाएंगे तो इस तरीके से आइकन शो कर रहा होगा। कुछ नहीं करना है। अगेन हम यहाँ से फिर से प्रोफाइल वाला पे जाने की कोशिश करते हैं। अभी हुआ क्या है कि जैसे जब फर्स्ट स्टेप को पूरा करेंगे तो देखिए इस तरीके से आइकन शो कर रहा है। देखिए एक तो यह है कि आपके पास ओटीपी गया होगा, वो जंक या स्पैम के नाम से एक लिंक गया होगा सिंपली आपके मेल पे है। अगर नहीं गया है तो फिर से क्लिक है टू रिक्वेस्ट अनदर पे क्लिक करेंगे। मतलब सबसे पहला जो स्टेप है वो यही है कि अब इसके बाद देखिए जा चुका है, ये कह रहे हैं कि a fresh link has been sent to your email address, don't forget to check your junk और spam folder to in case email में भी लैंडेड there. मतलब वहाँ पर जा चुका है, उस पर क्लिक करके वेरीफाई कर लीजिए। नहीं करना उस पर क्लिक करके जैसे ही जब क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली लॉगिन कर लेना है दोबारा फिर से। वेरीफाई करने के बाद फिर से लॉगिन करेंगे। अब आप मुझे जैसे वेरीफाई करते ही उसके बाद आपको सबसे पहले आपका ईमेल आईडी यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा, इसके बाद पासवर्ड एंड then उसके बाद फिर आप not robot पे क्लिक करके लॉगिन पे पैनल पे क्लिक करिएगा। देख सकते हैं मैंने ईमेल आईडी जो डाला था वो डाल रखा है और अब आप मुझे लॉगिन पैनल पे क्लिक करना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए आप इस तरीके से आइकन शो किया। अब मुझे फिर से यहाँ पे जाना है, होम वाले बटन पे फिर से जाना है या फिर प्रोफाइल पे सेक्शन पे जाएंगे, प्रोफाइल वाले सेक्शन पे चले जाएंगे। जैसे ही जब जाएंगे तो अब देखिए इस तरीके से आइकन शो, अगर इस तरीके से आ गया इसका मतलब आपका ईमेल वेरीफाई हो चुका है। नहीं शो कर रहा है तो इसका मतलब आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। आपके ईमेल पे जाएगा, ऑनलाइन प्रोसेसिंग सिस्टम के नाम से लिखा हुआ उस पर ईमेल होगा, वेरीफाई ईमेल का आइकन होगा, उस वेरीफाई ईमेल वाला आइकन पर क्लिक करके वेरीफाई कर लेंगे। और अब हम चलते हैं पहला स्टेप। सबसे पहला स्टेप जो है वो हमारा प्रोफाइल में है। अभी हम कुछ यहाँ पे बेसिक डिटेल है वो हम एडिट करते हैं। पहले एडिट वाले सेक्शन में जाते हैं। यहाँ पे जाने के बाद सबसे पहले अगर यहाँ पे जैसे देखिए यहाँ पे आपका फादर्स का नाम, then mother's name and then फिर आपका मोबाइल नंबर, देन आपका जेंडर वो चूज़ कर लेंगे। जेंडर में जैसे मेल, अगर मेल है तो मेल और फीमेल है तो फीमेल, हिसाब से आप अपना चूज़ कर लीजिएगा। कंट्री में तो ऑब्वियसली आप इंडिया से होंगे तो आपको यहाँ से इंडिया चूज़ कर लेना होगा और अभी यहाँ से हम इंडिया चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद जो है रिलीजन, जो भी आपका रिलीजन है वो आप चूज़ कर लेंगे। अगर हॉस्टल चाहिए तो यहाँ पे यस कर लीजिएगा, नहीं चाहिए तो नो कर लीजिएगा, but it will be more better कि आप हॉस्टल चूज़ कर लीजिएगा। बाकी हम अच्छा आधार नंबर, क्योंकि मैंने ध्यान नहीं देना यहाँ पे आधार नंबर पे ध्यान देना ही नहीं है। यहाँ पे भी अगर कोई नाम गड़बड़ हो तो ये कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं फिर से मेंशन कर दूँ। देखिए मिडिल नेम पूछा जा रहा है, अगर आप मिडिल नेम है तो डालिए, नहीं है तो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, मदर्स नेम भी या फादर्स नेम भी उसी तरीके से आप मेंशन कर देंगे, ठीक है। और इसके बाद आपको मोबाइल नंबर और वो डालने के बाद इसके बाद आपको सबसे पहले ऑल्टरनेट नंबर भी है तो डाल सकते हैं, वरना मैं तो इसको ब्लैंक ही छोड़ने वाला हूँ यहाँ पे। और उसके बाद अगेन अब इसके बाद ये सारी चीज़ें मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब हम प्रोसीड टू रिव्यू पे क्लिक करते हैं। एक सेकंड, जैसे जब प्रोसीड टू रिव्यू पे क्लिक करेंगे, अच्छा यहाँ पे एक ऑल्टरनेट नंबर मांग रहा है तो मैं अपने हिसाब से कुछ भी डाल देता हूँ, हालांकि मैं सारा गलत ही डालूंगा यहाँ पे, कोई फ़ायदा नहीं है। और अब इसके बाद प्रोसीड टू प्रीव्यू पे, एक सेकंड मैंने ज़्यादा डाल दिया है, हाँ। अब इसको इसके बाद प्रोसीड टू प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, रिव्यू पे सॉरी। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे पहला स्टेप हमारा हो चुका है, यानी कि प्रोफाइल वाला सेक्शन हमारा हो चुका है। फिर से जाते हैं आप, जैसे ही देखिए मैंने इस तरीके से शो करा। अब इसके बाद प्रोसीड टू एड्रेस पे, एड्रेस में दो तरीके का एड्रेस है, आप अपने हिसाब से एड्रेस डाल सकते हैं, परमानेंट और यहाँ पे एड्रेस में पहले आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे भी इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, देखिए दो होगा। जैसे एक तो सबसे पहले में ये होगा कि करस्पॉन्डेंस यानी जहाँ पे है अभी, और परमानेंट। अगर आपका दोनों सेम है तो दोनों सेम डाल भी डाल सकते हैं, वरना दोनों अलग अलग भी डाल सकते हैं। हम यहाँ पे दोनों सेम डाल देंगे। डालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले करस्पॉन्डेंस सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ये डिटेल डालने के बाद यहाँ पे सेव बार वाले बटन पे सेव पे क्लिक कर दीजिएगा। मैं आपको थोड़ा यहाँ पे रिमाइंड कर दूँ, देखिए हमने यहाँ पे उसी हिसाब से अपना एड्रेस में अगर आपका हाउस नंबर है तो डालिए, वरना वैकेंट भी कर सकते हैं, उसको नहीं भी डाल सकते हैं। स्ट्रीट नंबर है वो स्ट्रीट है वो डाल दीजिए। लैंडमार्क यानी आपका एरिया किस नाम है, हाउस नंबर में आप चाहे तो अपना गांव का नाम भी मेंशन कर सकते हैं, या शहर में है तो अपने हिसाब से मेंशन कर दीजिएगा। लोकेलिटी डाल दीजिएगा, सिटी डाल दीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट अपना डाल दीजिएगा, किस कंट्री से वो, आप वही डिटेल जाइए डालिए जो आपका करेक्ट हो, नहीं है तो उसको वैकेंट भी छोड़ सकते हैं अगर आपका इनमें से नहीं है तो। अब इसके बाद सेव बार पे पिन कोड डाल दीजिएगा, कंट्री में इसमें सिंपली इस पर क्लिक करके आप कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसके बाद जो है यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, सेव बार पे क्लिक करना है। जैसे जब सेव बार पे क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से हमारा करस्पॉन्डेंस एड्रेस हो चुका है। अभी भी हम चाहें तो एडिट कर सकते हैं, जब तक आप पेमेंट नहीं करते तब तक आप एडिट कर सकते हैं। मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं। अब इसके बाद अगेन फिर से मुझे एड्रेस, एक और एड्रेस ऐड करना पड़ेगा। तो फिर से एक एड्रेस में, एड्रेस में करस्पॉन्डेंस एड्रेस, परमानेंट एड्रेस हो गया, और हम परमानेंट एड्रेस में बिल्कुल सब सेम, उससे सबसे सारा डिटेल फिर से सेम परमानेंट एड्रेस में भी सेम डिटेल डाला है। और अब इसके बाद हमें सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही जब इस पर क्लिक करेंगे, देखिए मैंने सेव पे क्लिक किया है तो देखिए इस तरीके से आइकन। अब मैंने ये मतलब एड्रेस की बात करें तो हमने डाल चुका है। अब उसके बाद मुझे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे डालना है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दो तीन चीज़ होगा, जैसे यहाँ पे आपको देख लीजिए, पहले ही यहाँ पे कहना क्या चाह रहे हैं, जैसे हालांकि पहले अभी तक जो चीज़ें पहले के हिसाब से है, बट आपको इस पर यहाँ पे ध्यान देना है। ऐड वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करते ही आपको पहले क्या करना है, आप देखना है कि आपका लेवल क्या है। जैसे बड़ा सिंपल है, डबल एस सी का मतलब क्या होगा, जो टेंथ किया है, ट्रिपल एस सी यानी ट्वेल्थ किया है, तो आप अपने ट्वेल्थ का डिटेल डालेंगे, और जो डिप्लोमा वाले वो डिप्लोमा। यहाँ पे बेसिकली आपका क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, आपका ये नहीं मांगा जा रहा है कि आप किस कोर्स में अप्लाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ट्रिपल एस सी से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद नेम ऑफ द कोर्स, आपने इंटरमीडिएट करा है तो आप इंटरमीडिएट डाल सकते हैं, वरना ह्यूमैनिटीज आपका है तो वो भी डाल सकते हैं। इंटरमीडिएट में यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। पासिंग ईयर जो है ऑब्वियसली 23 होगा, कुछ लोग का 22 भी हो सकता है, तो वो अपने हिसाब से पास हो चुके हैं तो पास, वरना फेल है तो फेल, वरना अभी रिजल्ट नहीं आया जैसे जो इस बार बोर्ड दे रहे हैं उनका तो अवेटेड होगा। इसके बाद यानी सी बी एस ई वाले, नॉन सी बी एस ई वाले बोर्ड कौन सा है वो चूज़ कर लेंगे। जैसे अब किसी का सी बी एस ई होगा, किसी का यूपी बोर्ड होगा, किसी का बिहार बोर्ड होगा, तो अपने हिसाब से बोर्ड चूज़ कर सकते हैं पहले ही। तो एक second, central board of central का बोर्ड डालता हूँ, सेंट्रल या central board of C B S E का आइकन आ चुका है। इसके बाद अगर आपका रोल नंबर है तो डाल दीजिए, नहीं है तो भी, अब हालांकि रोल नंबर में माइट भी हो सकता है, नहीं भी हो सकता है। यहाँ पे अभी वैसा कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं, क्यों नहीं, क्योंकि आपका अवेटेड है। और आप इसके बाद सेव वाले बटन पे, क्योंकि जिसके पास रहेगा वही अपलोड करेगा ना। अब हम सेव वाले बटन पे क्लिक करते हैं। देखिए मैंने सेव वाले पे क्लिक किया तो मेरा इस तरीके से आइकन शो कर रहा है, मतलब ये कि हमने ट्वेल्थ का डिटेल डाल रखा है। अब ये है कि जिसका जो एलिजिबिलिटी होगा, जो इलेवंथ के लिए अप्लाई करेगा तो वो बेसिकली टेंथ का डिटेल डालेगा, और टेंथ का डिटेल में वही जो ट्वेंटी थ्री में पास हो रहा है वो ट्वेंटी थ्री मेंशन करेगा। अब इसके बाद कुछ नहीं करना है, यहाँ पे प्रोसीड टू फोटोज़ वाले सेक्शन पे चले जाना है। जैसे ही जब इस पर जाएंगे तो अब इस तरीके से आइकन ओपन होगा। यहाँ पे आपको फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन अपलोड करना पड़ेगा। हम एक एक करके अपना अपलोड करेंगे। हम सबसे पहले क्या करते हैं, अब आपके इस वाले सेक्शन पे यानी कि फ़ोटोज़ वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे देखिए इस तरीके से आइकन आ गया है। यहाँ पे कुछ अपने कहानी सुनाए कि आपका फ़ोटो क्लियरली आना रहना चाहिए, साइज को लेकर उन्होंने क्लियर कर दिया है। तो बाकी की कल वीडियोज़ हम अभी आराम से सारे जो भी आपके डॉट्स होंगे हर एक डॉट पर आपके वीडियोज़ बनाए जाएंगे, आप घबराइएगा नहीं। बस ये देखिए अभी तो सबसे पहले इस पर यानी चूज़ फाइल पे जाएंगे, फाइल पे चले जाएंगे। देन हाँ ये है कि अब एक सवाल हो गया सर हम अपना फ़ोटो कैसे बनाएं, तो आप फोटो रिसाइजर ऐप यूज़ कर सकते हैं, उसके थ्रू आप अपना चाहें तो बना सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। रिसेंट में फ़ोटो जो है मैंने वो फोटो सेलेक्ट कर लिया है और साइज मैटर करेगा तो साइज उस हिसाब से देख लीजिएगा, यानी जो साइज़ है अगर यहाँ पे देखा जाए तो उन्होंने साइज़ को लेकर अप टू मैक्सिमम जो टू हंड्रेड के भी, हालांकि शुरू में ही उन्होंने कह दिया था। अब इसको सबमिट बार पे क्लिक करेंगे। देखिए सबमिट बार पे जैसे जब क्लिक करेंगे तो अभी ये अपलोड हो रहा है, देखिए अपलोड हो चुका है, फाइल सक्सेसफुली अपलोड लिख रहा है ना, तो यानी कि पहले हमने फ़ोटो अपलोड कर लिया है। अब इसके बाद जो है अब हम दूसरा चीज़ यानी कि अब सिग्नेचर अपलोड करने वाले हैं, तो फिर से हम टिक बार पे क्लिक करेंगे और इस बार सिग्नेचर अपलोड करेंगे, फिर से चूज़ फाइल पे चले जाएंगे, वो दिखाएंगे कहाँ अपलोड हुआ, अभी दिखाएंगे, जस्ट घबराइए नहीं। अब इसके बाद हम सिग्नेचर वाले सेक्शन पे चले जाते हैं, यहाँ से हम सिग्नेचर है ये मेरा, हम सिग्नेचर अपलोड कर दे रहे हैं सेलेक्ट करके। इसके बाद फिर से एज मैं आपको यहाँ पे तो सैंपल के तौर पर दिखाना चाह रहा हूँ तो आपको घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। पहला अब ये मैंने ये ले लिया, अब इसको अभी सम, मतलब अपलोड सबमिट बार पे क्लिक किए तो कह रहे हैं try uploading clear J P G only. अच्छा ओके, मैं फिर से वो करता हूँ ट्राई अगेन एक बार मैं फिर से चूज़ फाइल पे जाऊँगा। और ये थोड़ा यानी इसीलिए कहा जा रहा है कि आपका जो सिग्नेचर लाइक हो वो थोड़ा क्लियरली हो तो ये इजीली थोड़ा वो कर सकेंगे। अगेन मैं फिर से और अब फिर से सबमिट बार पे क्लिक करता हूँ मैं। ये थोड़ा फ़ोटो जो है ना क्लियरली स्कैन करवाइएगा, ये करिएगा। क्लियरली कैसे हो सकता है, आप कोई भी आजकल टाइम में तो अलग अलग बहुत सारे ऐप्स आ चुके हैं, उसको भी यूज़ कर सकते हैं, चॉइस आपके हैं। मजाक की बात यहाँ पे है कि जैसे क्या है ना कि सिग्नेचर मेरा क्लियरली नहीं था तो मैंने सिग्नेचर की जगह पे मैंने फ़ोटो अपलोड कर दिया और फ़ोटो क्लियरली लिया। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आप जो है क्लियरली अपना फ़ोटो जो है वो अपलोड करेगा। अब मैंने देखिए मतलब ये कहना चाहूँ मैं सिग्नेचर फोटो अपलोड, अब मुझे थंब इंप्रेशन अपलोड करना है तो मैं ये सारी चीज़ें मैं अपलोड करूँ बट एक ही चीज़ को अपलोड करते रहूँ मैं, इसलिए क्योंकि मुझे एज ए सैंपल के तौर पे आपको दिखाना है। तो मैं तीनों चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। मैं याद रखें यहाँ पे ये सारी चीज़ें मैंने कर दिया। अब इसके बाद हमें कुछ नहीं करना है, प्रोसीड टू अपलोड टू, अच्छा अपलोड टू सिग्नेचर वाले सेक्शन पे चले जाना है और सिग्नेचर वाले सेक्शन पे फिर से जाके, अच्छा एक सेकेंड वहाँ पे गड़बड़ हुआ था थोड़ा सा। अब इसके बाद मैं फिर से सबमिट बार पे क्लिक करता हूँ, मैं आपको दिखाऊंगा अभी, घबराए नहीं, ये भी हो चुका है। और अब इसके बाद यहाँ पे अपलोड थंब इंप्रेशन की बात कर रहे हैं तो चलिए थंब इंप्रेशन देख लेते हैं। वो सेक्शन शो कर रहा होगा, बाय the way कोई चीज़ छूट भी जाएगा ना तो डायरेक्ट उस पर जाके आप कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, समझ गए। चलिए ये भी हो चुका है, मेरा लगभग सारा अपलोड हो चुका है। अब इसके बाद हम अब देखिए यहाँ पे प्रोसीड टू मेन पे आ जा रहा है, प्रोसीड टू मेन पे क्लिक करेगा, आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। देखिए यहाँ पे हमने सिग्नेचर वाला में सिग्नेचर ही अपलोड कर दिया और थंब इंप्रेशन वाला में ही भी सिग्नेचर, इसलिए क्योंकि मेरे पास अभी उस टाइप से थंब नहीं था, बट आप थंब अपलोड करेंगे। क्लियरली नहीं अगर समझ में आता है, मान लीजिए अपलोड आप फिर से अपलोड करना चाहते हैं तो आपको अपलोड फिर से अपलोड थंब इंप्रेशन पे जाएंगे और तुरंत भर में कोई और जेपीजी यानी जो आपका थंब है यहाँ पे थंब फाइल सेलेक्ट करके सबमिट कर देंगे। मेरे ख्याल से ये चीज़ समझ में आ गया। अब मैं प्रोसीड टू मेन पे जा रहा हूँ। यहाँ पे मेरे तीन चीज़ अपलोड हो चुका है और ज़्यादा कुछ नहीं अपलोड करना है। प्रोसीड टू कैटेगरी पे क्लिक करना है। अगर आपका कोई कैटेगरी है तो देन कैटेगरी सेलेक्ट कर लीजिएगा, नहीं है तो आप डायरेक्ट बिना कैटेगरी सेलेक्ट हुए आगे बढ़ सकते हैं। अब मान लीजिए कोई ओबीसी के कैंडिडेट है तो वो अपना ओबीसी, ओबीसी में देखिए यहाँ पे देखना पड़ेगा अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से। अब सपोज अगर बीसी है तो यहाँ पे बीसी पे टिक करिए पहला, दूसरा यहाँ पे बीसी के हिसाब से आपका कैटेगरी ये, दूसरा आपको पीडीएफ अपलोड करना पड़ेगा, ये दिक्कत है। अगर नहीं है तो भाई साहब फिर दिक्कत हो जाएगा। तो इसीलिए जिस जो भी स्टूडेंट है जल्दी से जो है हज़ार दो हज़ार सॉरी हज़ार नहीं बल्कि सौ दो सौ रुपये खर्च करके अपना कैटेगरी का सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। अभी फिलहाल क्योंकि यहाँ पे कोई कैटेगरी का सीन नहीं है यहाँ पे, तो हम बिना कैटेगरी का डायरेक्ट आगे बढ़ेंगे। मतलब जिसका कैटेगरी हो कैटेगरी अपलोड करेंगे और कैटेगरी अपलोड करने के बाद डायरेक्ट प्रोसीड टू अप्लाई का आइकन आ जाएगा। नहीं है तो भी अप्लाई का आएगा तो भी। अब इसके बाद सवाल है कि यहाँ से मेन खेल है, यहाँ से मेन खेल है कि आप किस कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ से मेन खेल है। यहाँ पे आप क्या करना है, सेलेक्ट form टाइप पे जाना है। जनरल form हो गया, एनआरआई हो गई, चार सेक्शन है। यहाँ पे आप जनरल वाले पे चले जाएंगे, यानी जो भी स्कूल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं किसी भी कोर्स के लिए। इसके बाद आपको कोर्स का लेवल पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए सारे कोर्स मेंशन है। यहाँ पे जैसे जो स्कूल के स्टूडेंट है वो देखिए उनका स्कूल का शो कर रहा है। अब देखिए हम मान लीजिए स्कूल पे हम एज ए सैंपल के तौर पे दिखा रहे हैं। इस स्कूल वाला सेक्शन में देखिए तो अभी कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो अभी स्कूल वाला सेक्शन को क्यों, स्कूल वाला सेक्शन इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि स्कूल का डेट का form खत्म हो गया है। अभी जो है स्कूल और डिप्लोमा यानी दोनों वाले इस वाले सेक्शन में जाइएगा, डायरेक्ट स्कूल वाला नहीं, स्कूल और डिप्लोमा वाले में जाएंगे तो वहाँ पर आप 11th साइंस एंड डिप्लोमा सभी का अप्लाई करेंगे। इसके बाद इस पर क्लिक करना होगा, यहाँ से आप अपना कोर्स सेलेक्ट कर लेंगे। हालांकि ऐसा लग रहा है कि वेबसाइट अभी अपडेट पे चल रहा है, अभी यहाँ पे शो नहीं क्या कर रहा है। अगेन मैं बैचलर एक बार मैं रिस्क लेता हूँ, यहाँ पे बैचलर्स में, बैचलर्स पे क्लिक करता हूँ। याद रखें जो इन्होंने डेट रखा है उसी के हिसाब से आप अप्लाई कर सकेंगे, वरना नहीं हो पाएगा। मतलब जो इन्होंने डेट दिया ना उसी हिसाब से। तो अभी हम यहाँ सेलेक्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे देख लिए B honours research, B S C, B S C honours, B com, B A, इन सारे कोर्स का आज के टाइम में आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए बीएससी ऑनर्स हो गया, बी ऑनर्स रिसर्च हो गया, तो आप यहाँ पे बी ऑनर्स भी और ये बीएससी ऑनर्स हो गया, बीकॉम, कोई भी, जैसे सपोज अगर बी ऑनर्स है बी ऑनर्स सेलेक्ट करिए, प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। एक स्टूडेंट चाहे तो मल्टीपल form अप्लाई कर सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये सारी चीज़ हो गया। यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कर, सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपका इंटर क्वालिफिकेशन हो गया। इसके अलावा अगर आप मदरसा बैकग्राउंड से देन यस अदरवाइज नो कर दीजिए। अगर आप अरबिक पढ़े हुए हैं देन यस अदरवाइज नो कर दीजिए। अगर आप एमयू से देन यस अदरवाइज नो करिए। अगर सेंटर कहाँ चूज़ करना चाहते हैं, दिल्ली दिल्ली तो यहाँ पे जो भी होगा उस हिसाब से चूज़ कर लीजिएगा। जैसे कुछ लोग अलीगढ़ चूज़ करना चाहेंगे या कुछ लोग ऐसे भी हैं जो पटना बिहार भी चूज़, जो आपके चॉइस होंगे उस हिसाब से। और उसके बाद आपको यहाँ पे टिक बार पे क्लिक करना है। टिक बार पे क्लिक करते ही आपको प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे जब इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके का आइकन ओपन होगा।
ये हो गया, इसका मतलब आपका form पेमेंट हो चुका है, मतलब form फिल हो चुका है। अब आपको मेक अ पेमेंट पे क्लिक करना है। बी ऑनर्स का जो है ये यहाँ पे अभी देखिए सर्वर इशू चल रहा है, खैर कोई बात नहीं, आपको मेक अ पेमेंट में फिर से क्लिक करके इस तरीके से बाकी कोर्स का भी form अप्लाई कर सकेंगे। अभी कुछ सर्वर इशू आ चुका है, don't worry, घबराइए नहीं, बट यही प्रोसीजर है। मेक अ पेमेंट पर जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है then credit card select करेगा, अगर डेबिट कार्ड है तो डेबिट कार्ड सेलेक्ट करेगा। डेबिट कार्ड मतलब एटीएम कार्ड से पेमेंट हो पाएगा। सेलेक्ट करने के बाद आप अपना पेमेंट करेगा, उसके बाद यहाँ पे जो है रिव्यू का या पेमेंट सक्सेसफुल का आइकन आएगा। और बाकी किसी भी स्टूडेंट का इस तरीके से कोई क्वेरी होगा कमेंट करेगा, फुल वीडियो इस तरीके से आपको अगेन बाकी कोर्स को लेकर, जैसे अभी अगर देखा जाए तो बी ए वाले बी ए वाले हैं, मगर कोई स्टूडेंट ऐसा भी और कोर्स के अप्लाई करना चाहते हैं, आप कुछ नहीं करिए, <laughs> डायरेक्ट अप्लाई वाले सेक्शन पर चले जाइए। यहाँ पे यहाँ पे जाने के बाद देखिए और यहाँ पे ऑप्शन आ गया। यहाँ पे हम क्या करते हैं, जनरल पे जाते हैं, then यहाँ पे हम बैचलर सेलेक्ट कर लेते हैं, then उसके बाद जो है यहाँ पे हम किसका सेलेक्ट कर लेंगे, मान लीजिए कोई बीएससी है तो बीएससी ऑनर्स सेलेक्ट कर लेगा, और उसके बाद प्रोसीड वाला बटन पे क्लिक करके मल्टीपल form एक ही आईडी से अप्लाई किया जा सकता है, it doesn't mean. और उसके बाद फिर से यहाँ पे आपको मेल और वो सारा जो कैटेगरी जो मैंने इससे पहले दिखाया था आपको फिर से फिर से वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। प्लीज़ सेलेक्ट अप्रोप्रिएट, आपने जो सब्जेक्ट पढ़ा है, have you studied, इनमें कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़े हैं, तो I think mathematics पढ़े ही होंगे, जो भी आपके सब्जेक्ट होंगे वो थोड़ा सा बता देना पड़ेगा। AMU से है then yes, otherwise no कर दीजिए। अपना सेंटर चूज़ कर लीजिए। सेंटर चूज़ करने के बाद यहाँ पे आपको टिक बार का बटन दिख रहा है और इसके बाद आपको प्रोसीड का बटन दिख रहा है, प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करके इस तरीके से दो हो गया। अब पेमेंट करके आप अपना वो देख लीजिए, जिसमें भी पेमेंट करेंगे पेमेंट सक्सेसफुल होने का मतलब है वही आपका एप्लीकेशन आईडी है। बाकी आप अगर कहेंगे तो सेपरेटली बीटेक हो गया, बीकॉम्स हो गया, बीएससी हो गया, बीए हो गया, इलेवन साइंस हो गया, इन सब का अप्लाई करके, लेकिन एक बार फिर से मैं इलेवन साइंस का देख लेता हूँ। बाकी बस इतना ही, आगे कुछ नहीं है। मतलब यहाँ से पेमेंट करने का सीन है, हालांकि अभी पेमेंट हो नहीं रहा, पेमेंट जैसे ही होगा आपको करके दिखा दिया कैसे पेमेंट होगा। बाकी अगर स्टूडेंट चाहें तो वो हमसे भी form फिल करवा सकते हैं, लेकिन इसमें यह कि बहुत ज़्यादा वो टाइम टेकन होता है, इसलिए मैं ज़्यादा इस सब में ध्यान देता नहीं हूँ ज़्यादा। यहाँ से फिर से जो है हम क्या करते हैं, स्कूल्स कोर्स एंड डिप्लोमा पर टिक करते हैं। इसके बाद हम इस पर क्लिक करते हैं। हालांकि सच्चाई ये है कि अभी आया ही नहीं है ऐसा लग रहा है। ये नाइन देखिए या इलेवन देखिए, नहीं है। साइंस डालते हैं, नहीं है, यानी अभी आपके जो अपडेट पे चल रहा है, don't worry, आपको घबराना नहीं है। बाकी इससे रिलेटेड या AMU से रिलेटेड किसी भी टॉपिक वीडियो चाहिए कमेंट करिएगा। आने वाले जो भी अपडेट्स आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.